Good morning everyone. I welcome to all of you. You are watching Education Arena. लेकिन वीडियो देखने से पहले नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन को ज़रूर प्रेस करें।
सभी बच्चों को मेरी नमस्ते। बच्चों, आज मैं आपको एक बहुत ही मज़ेदार और प्यारी सी कविता सुनाऊँगी। यह कविता कक्षा तीसरी की पाठ्यपुस्तक झिलमिल में चाँद का कुर्ता नाम से संकलित है। इस कविता के रचयिता श्री रामधारी सिंह दिनकर जी हैं। इस कविता के माध्यम से कवि चाँद और उसकी माँ के बीच हुई बातचीत को प्रस्तुत करते हैं। तो चलिए बच्चों, प्रसंग के बाद अब हम शुरू करते हैं इस कविता का सरलार्थ। हटकर बैठा चाँद एक दिन, माता से यह बोला, हट हट का अर्थ है बच्चों जिद। एक दिन चाँद अर्थात चंद्रमा अपनी माता के सामने जिद लगाकर बैठ जाते हैं और कहते हैं, सिलवा दो माँ मुझे ऊन का मोटा एक झिंगोला। झिंगोला शब्द का अर्थ है बच्चों झबला या ढीला ढाला कुर्ता। और वो क्या कहता है अपनी माँ को कि हे माँ, मुझे एक मोटा सा ऊन का झबला या ढीला ढाला कुर्ता सिलवा दो। सनसन चलती हवा रात भर, जाड़े से मरता हूँ, ठिठुर ठिठुर कर किसी तरह यात्रा पूरी करता हूँ। यहाँ देखिए बच्चों कि सारी रात ठंडी हवा चलती रहती है और मैं जाड़े से अर्थात सर्दी से मरता रहता हूँ, यानी मुझे बहुत ज़्यादा ठंड लगती है। ठिठुर ठिठुर कर किसी तरह यात्रा पूरी करता हूँ और मैं बहुत ही परेशानियों के साथ जैसे तैसे अपनी यात्रा को पूरी करता हूँ। आसमान का सफ़र और यह मौसम है जाड़े का, जाड़े का, सर्दी का, ठंड का, कि एक तो मुझे आसमान में इतना लंबा सफ़र करना पड़ता है और ऊपर से यह मौसम बहुत ज़्यादा सर्दी का है, ठंड का है। न हो अगर तो ला दो कुर्ता ही कोई भाड़े का, कि हे माँ, अगर तुम्हारे पास मेरे लिए कोई कुर्ता नहीं है तो मुझे भाड़े अर्थात किराए पर लाकर ही कोई कुर्ता दे दो।
बच्चे की सुन बात कहा, माता ने, अरे सलोने सलोने शब्द का अर्थ है बच्चों, सुंदर। तो अपने बेटे चाँद की बात सुनकर चाँद की माता ने बड़े प्यार से उसे कहा कि अरे सलोने, अरे मेरे सुंदर से प्यारे से बेटा, कुशल करे भगवान कि भगवान तुम्हारी हमेशा भलाई करे, तुम्हें खुश रखे, लगे न तुझको जादू टोने और तुझे किसी की भी नज़र ना लगे, अर्थात तुम्हें किसी भी परेशानी का सामना ना करना पड़े। जाड़े की तो बात ठीक है, पर मैं तो डरती एक, नाप में कभी नहीं तुझको देखा करती हूँ। तो क्या कहा चाँद की माँ ने चाँद को कि जो तुम जाड़े की ठंड की बात कर रहे हो कि तुम्हें सर्दी लगती है, वह बात ठीक है। मैं मानती हूँ कि तुम्हें ठंड लगती है, पर मैं तो एक बात से डरती हूँ कि मैंने तुम्हें कभी भी एक नाप में नहीं देखा है। कभी एक अंगुल भर चौड़ा, कभी एक फुट मोटा, कभी तो तुम एक अंगुल भर चौड़े हो जाते हो और कभी अपने सामान्य आकार से एक फुट मोटे हो जाते हो। बड़ा किसी दिन हो जाता है और किसी दिन छोटा। कभी तुम अपने सामान्य आकार से बड़े हो जाते हो, कभी तुम अपने सामान्य आकार से बड़े दिखाई देते हो और कभी बहुत छोटे। घटता बढ़ता रोज किसी दिन ऐसा भी करता है, नहीं किसी की भी आँखों को दिखलाई पड़ता है। तुम हर रोज घटते बढ़ते रहते हो, एक आकार में रहते ही नहीं हो, नहीं किसी की भी आँखों को दिखलाई पड़ता है। और कभी कभी तो ऐसा होता है कि तुम कभी किसी को दिखाई ही नहीं देते हो। ध्यान से सोचो बच्चों, चंद्रमा का आकार हर रोज घटता बढ़ता रहता है ना, और अमावस्या के दिन तो चाँद बिल्कुल भी दिखाई नहीं देता। यही बात चाँद की माँ उसे समझा रही है। अब तू ही तो बता, नाप तेरा किस रोज लिवाएँ, सीधे एक झिंगोला जो हर रोज बदन में आए। अब चाँद की माता उससे पूछती है कि हे चाँद बेटा, तुम ही बताओ कि तुम्हारे किस नाप का झिंगोला, किस नाप का कुर्ता मैं सिलवाऊं जो हर रोज तुम्हारे आकार के हिसाब से अच्छी तरह से तुम्हारे शरीर में आ जाए। तो देखा बच्चों, चाँद और उसकी माँ के बीच में कितना मज़ेदार संवाद हुआ, कितनी मज़ेदार बातचीत हुई। अब आप फिर से इस सरलार्थ का अभ्यास कीजिए।